नमस्ते दोस्तों, सबसे मजेदार सफर पर आपका स्वागत है। क्या आप तैयार हैं अल्फाबेट के साथ एक एक्साइटिंग एडवेंचर के लिए? हम ए से जी तक हर लेटर को एक्सप्लोर करेंगे सबसे फन और एंगेजिंग तरीके से। हम एंडी द एंट और उसके दोस्तों के साथ एक सफर पर जा रहे हैं। एंडी एक बहुत ही जिज्ञासु चींटी है जिसे नई नई चीजें एक्सप्लोर करना और सीखना बहुत पसंद है। उसके बहुत से दोस्त हैं जो इस एडवेंचर के लिए उतने ही एक्साइटेड हैं जितना कि एंडी। हर दोस्त का नाम अल्फाबेट के अलग अलग लेटर्स से शुरू होता है और उनमें से हर किसी के पास हमारे साथ शेयर करने के लिए कुछ न कुछ खास है। जैसे बेनी the bear अपने बड़े ब्लू बैलून के साथ और सिंडी the cat अपने कलरफुल क्रेयॉन्स के साथ। गाने के लिए, डांस करने के लिए और अपने ABCs को एक फन और एक्साइटिंग वे में सीखने के लिए तैयार हो जाइए। हमारे पास ऐसे गाने होंगे जो आपको उठकर नाचने पर मजबूर कर देंगे और ऐसे गेम्स जो पढ़ाई को प्ले टाइम जैसा बना देंगे। हम नए दोस्त बनाएंगे, नई नई चीजें डिस्कवर करेंगे और साथ ही साथ जमकर मस्ती भी करेंगे। जंपी the Jaguar के साथ जंगल जाने का इमेजिन करो या फियोना the fox के साथ एक मैजिकल फॉरेस्ट जाने का। हर जगह जहां हम जाएंगे वहां सरप्राइजेज और सीखने के लिए नई चीजें होंगी। तो अपनी सीट बेल्ट्स बांध लीजिए, कुछ मस्ती करने के लिए तैयार हो जाइए और चलिए शुरू करते हैं अपना अल्फाबेट का एडवेंचर। अपनी एक्सप्लोरर्स हैट पहनना ना भूलें क्योंकि अब हम लेटर्स और लाफ्टर की दुनिया में जाने वाले हैं। क्या आप एक्साइटेड हैं? मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। चलिए शुरू करते हैं। साथ मिलकर हम इस जर्नी को अनफॉरगेटेबल बनाएंगे। हम हंसेंगे, सीखेंगे और ऐसी यादें बनाएंगे जो जिंदगी भर हमारे साथ रहेंगी। तो आप किस बात का वेट कर रहे हैं? चलिए लेटर्स की दुनिया में उतरते हैं और एडवेंचर्स को शुरू करते हैं। सबसे पहले मिलिए एंडी एंट से। एंडी एक छोटी लेकिन ताकतवर चींटी है जो कड़ी मेहनत करना पसंद करती है। वह हमेशा अपनी कॉलोनी के लिए खाना इकट्ठा करने और अपने दोस्तों की मदद करने में व्यस्त रहता है। आज एंडी के पास एक रसीला लाल एप्पल है।
नमस्ते सबको, मैं एंडी एंट हूं और ये मेरा एप्पल है। ये लेटर ए से शुरू होता है, बिल्कुल मेरे नाम की तरह।
एंडी अपना एप्पल सबको दिखाने के लिए ऊपर उठाता है। ये बड़ा है, लाल है और दिखने में बहुत स्वादिष्ट लग रहा है।
एप्पल्स बहुत यमी होते हैं और आपके लिए अच्छे होते हैं। आपका फेवरेट फ्रूट कौन सा है जो लेटर ए से शुरू होता है?
भिन्न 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 भिन्न। लीजिए आ गई बिजी बी, अपने चमकीले पीले बैलून के साथ भिन भिनाती हुई। बिजी बी हमेशा एक फूल से दूसरे फूल तक उड़ती रहती है, पॉलन इकट्ठा करती है और जहां भी जाती है खुशियां फैलाती है।
नमस्ते दोस्तों, मैं बिजी बी हूँ और ये मेरा बैलून है। ये लेटर बी से शुरू होता है, बिल्कुल मेरी तरह।
बिजी बी हंसती है जैसे ही उसका बैलून हवा में हल्के से उछलता है। ये देखने में बहुत ही खुशनुमा लगता है।
बलून्स बहुत मजेदार होते हैं। ये हवा में उड़ते और नाचते हैं। क्या आप ऐसी ही दूसरी मजेदार चीजें सोच सकते हैं जो लेटर बी से शुरू होती हैं?
अब मिलिए कार्लोस कैटरपिलर से, जो एक क्रंची कैरेट को मजे से खा रहा है। कार्लोस एक धीमा और शांत कैटरपिलर है जो खाना बहुत पसंद करता है और एक सुंदर बटरफ्लाई बनने का सपना देखता है।
होला अमीगोस, मैं कार्लोस कैटरपिलर हूं और यह मेरा कैरेट है। यह लेटर सी से शुरू होता है, बिल्कुल मेरे नाम की तरह।
कार्लोस अपने कैरेट का एक और बड़ा सा बाइट लेता है। उसके एंटेने खुशी से हिलते हैं।
कैरेट्स बहुत क्रंची और स्वादिष्ट होते हैं। आप और कौन से क्रंची स्नैक्स के बारे में सोच सकते हैं जो लेटर सी से शुरू होते हैं?
वूफ वूफ! यह रही डार्लिंग डॉग अपने फेवरेट टॉय, एक चमकदार लाल ड्रम के साथ खेलते हुए अपनी पूंछ खुशी से हिला रही है। उसे इसे अपने पंजों से बजाना और तरह तरह की मजेदार आवाजें निकालना बहुत पसंद है। यह ड्रम उसका सबसे पसंदीदा है और वह इसे जहां भी जाती है अपने साथ ले जाती है। चाहे वह घर पर हो या पार्क में, आप डार्लिंग डॉग को हमेशा उसके चमकदार लाल ड्रम के साथ पाएंगे। डार्लिंग डॉग एक चंचल और ऊर्जावान पपी है जिसे नए दोस्त बनाना बहुत पसंद है। वह पार्क में इधर उधर दौड़ती है, दूसरे डॉग से और यहाँ तक कि कुछ मिलनसार ह्यूमन से भी मिलती है। उसे अपना ड्रम अपने हर दोस्त के साथ शेयर करना बहुत पसंद है और उन्हें यह दिखाना कि कैसे खेलते हैं और म्यूजिक कैसे बनाते हैं। डार्लिंग डॉग का मानना है कि म्यूजिक सबको एक साथ लाने और मजे करने का एक शानदार तरीका है। नमस्ते सबको, मैं डार्लिंग डॉग हूँ और यह मेरा ड्रम है। मुझे इसे हर दिन बजाना बहुत पसंद है। यह कोई आम ड्रम नहीं है, ये एक खास ड्रम है जो मुझे खुश करता है। जब मैं इसे बजाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं कुछ भी कर सकती हूँ। क्या आपका भी कोई फेवरेट टॉय है जो आपको भी ऐसा ही महसूस कराता है? यह लेटर डी से शुरू होता है, बिल्कुल मेरी तरह। डी यानी डार्लिंग डॉग और डी यानी ड्रम। ऐसी बहुत सी वंडरफुल चीजें हैं जो लेटर डी से शुरू होती हैं। क्या आप कोई सोच सकते हैं? हो सकता है डायनासोर या डक। चलिए साथ मिलकर और शब्द सोचते हैं जो डी से शुरू होते हैं।
डार्लिंग डॉग खुशी से भौंकती है और अपने पंजे से अपने ड्रम को बजाती है, जिससे एक मजेदार लयदार आवाज निकलती है। उसकी बनाई हुई रिदम इतनी कैची होती है कि पार्क में मौजूद दूसरे जानवर भी उसके साथ नाचने लगते हैं। यह बिल्कुल पार्क में चल रहे एक छोटे से कॉन्सर्ट जैसा होता है, जिसमें डार्लिंग डॉग स्टार परफॉर्मर होती है। उसके म्यूजिक को हर कोई पसंद करता है और खुद को नाचने से रोक नहीं पाता है।
ड्रम्स बजाने में बहुत मजा आता है। इनसे ऊंची और खुशनुमा आवाजें निकलती हैं। जब मैं अपना ड्रम बजाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं दुनिया में सबसे ऊपर हूँ। मेरे द्वारा बनाए गए बीट्स मुझे नाचने और गाना गाने के लिए मजबूर कर देते हैं। क्या आपको कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाना पसंद है?
हो सकता है आप मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हैं और हम साथ मिलकर म्यूजिक बना सकते हैं। क्या आप कोई और मजेदार टॉयज सोच सकते हैं जो लेटर डी से शुरू होते हैं? कैसे डॉल्स, डायनासोर्स या डक्स के बारे में? ऐसे बहुत से एक्साइटिंग टॉयज और चीजें हैं जो डी से शुरू होती हैं। चलिए एक्सप्लोर करते हैं और साथ मिलकर और ढूंढते हैं। हो सकता है हम उन सभी डी वाले शब्दों के बारे में एक गाना भी बना सकते हैं जिन्हें हम जानते हैं। ये बहुत मजेदार होगा।
धम धम धम। यह रही एली एलिफेंट अपनी सुंदर बड़ी सी इयररिंग दिखाती हुई। एली एक दयालु जायंट है जिसका दिल बहुत बड़ा है और जिसे सभी चमकदार चीजें बहुत पसंद हैं। नमस्ते सबको, मैं एली एलिफेंट हूं और यह मेरी इयररिंग है। यह लेटर ई से शुरू होता है, बिल्कुल मेरे नाम की तरह।
एली अपनी सूंड से धीरे से अपनी ईयरिंग को छूती है। उसकी आंखें खुशी से चमक रही होती हैं।
इयररिंग्स बहुत सुंदर और चमकदार होती हैं। आप और कौन सी चमकदार चीजें सोच सकते हैं जो लेटर ई से शुरू होती हैं?
टर टर, यह रहा फ्रेडी फ्रॉग, अपनी फैंटास्टिक फ्लूट पर एक मधुर धुन बजा रहा है। फ्रेडी एक कुशल म्यूजिशियन है जिसे अपने म्यूजिक से लोगों को मुस्कुराते हुए देखना बहुत पसंद है। हाउडी फोक्स, मैं फ्रेडी फ्रॉग हूं और यह मेरी फ्लूट है। यह लेटर एफ से शुरू होता है, बिल्कुल मेरी तरह।
फ्रेडी अपने गालों को फुलाता है और अपनी फ्लूट पर एक मधुर धुन बजाता है। उसके झिल्लीदार पैर बीट पर टैप करते हैं।
फ्लूट से बहुत सुंदर म्यूजिक बनता है। आप और कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में सोच सकते हैं जो लेटर एफ से शुरू होते हैं?
देखो कौन आया है। यह रही जीजी जिराफ, गॉर्जियस ग्रेप्स का एक गुच्छा खा रही है। जीजी एक लंबी और सुंदर जिराफ है जिसकी गर्दन लंबी होती है और जिसे मीठी चीजें बहुत पसंद हैं।
नमस्ते सबको, मैं जीजी जिराफ हूँ और ये मेरे ग्रेप्स हैं। ये लेटर जी से शुरू होते हैं, बिल्कुल मेरे नाम की तरह।
जीजी अपनी लंबी जीभ से गुच्छे से एक ग्रेप निकालती है और उसे अपने मुंह में डाल लेती है। उसके मीठे रसीले स्वाद का आनंद लेती है।
ग्रेप्स बहुत मीठे और स्वादिष्ट होते हैं। आप और कौन से यमी स्नैक्स के बारे में सोच सकते हैं जो लेटर जी से शुरू होते हैं?
छप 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 छप। यह रहा हैरी हिप्पो, पानी में डुबकी लगाते हुए एक बड़ी रंगीन हैट पहने हुए। हैरी को पानी बहुत पसंद है और उसकी हैट उसे और भी अलग दिखाती है। यह कोई आम हैट नहीं है, यह चटकीले रंगों से भरी एक हैट है जो उसके खुशनुमा व्यक्तित्व को दर्शाती है। जब वह तैरता है तो हैट उसके सिर पर बिल्कुल संतुलित रहती है, जिससे आसपास के सभी लोग मुस्कुराते हैं। हैरी एक खुश हिप्पोपोटामस है जिसे हंसना और मजे करना बहुत पसंद है। उसकी हंसी संक्रामक होती है और यह पानी में गूंजती है, जिससे दूसरे सभी जानवर भी मजे लेने लगते हैं। चाहे वह गेम्स खेल रहा हो या बस धूप में आराम कर रहा हो, हैरी का खुश मिजाज स्वभाव हर दिन को एक एडवेंचर बना देता है।
उसके दोस्त हमेशा उसके साथ समय बिताने के लिए उत्सुक रहते हैं, क्योंकि वह जानता है कि कैसे साधारण से साधारण एक्टिविटीज को भी एक्साइटिंग एस्केपेड्स में बदलना है।
अहोय there mateys, मैं हैरी हिप्पो हूं और यह मेरी हैट है। यह कोई आम हैट नहीं है, यह मेरी स्पेशल हैट है जिसे मैं अपने सभी एडवेंचर्स पर पहनता हूं। चाहे मैं नई जगहों को एक्सप्लोर कर रहा हूं या नए दोस्तों से मिल रहा हूं, मेरी हैट हमेशा मेरे साथ रहती है। यह मुझे एक सच्चे एडवेंचरर जैसा महसूस कराती है जो मेरे सामने आने वाली किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए तैयार है। यह लेटर H से शुरू होता है, बिल्कुल मेरी तरह। H यानी हैरी, H यानी हैट और H यानी हैप्पीनेस। मेरी हैट मुझे बहुत खुशी देती है और मुझे उम्मीद है कि यह आपके चेहरे पर भी मुस्कान लाएगी। जब भी मैं इसे पहनता हूं तो मुझे हैप्पीनेस का अनुभव होता है जिसे मैं अपने आसपास के सभी लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं।
हैरी अपनी हैट को एक चौड़ी मुस्कान के साथ झुकाता है, जिससे पानी की बूंदें हवा में छिटक जाती हैं। बूंदें सूरज की रोशनी पकड़ती हैं, जिससे एक सुंदर रेनबो बनता है जो उस पल की खूबसूरती को और बढ़ा देता है। हैरी की मुस्कान इतनी चौड़ी होती है कि ऐसा लगता है जैसे वह एक कान से दूसरे कान तक फैली हुई है और उसकी आंखें खुशी से चमक रही हैं। यह स्पष्ट है कि उसकी हैट सिर्फ एक एक्सेसरी से कहीं बढ़कर है। यह उसके खुशनुमा स्पिरिट का प्रतीक है।
हैट्स पहनने में बहुत मजा आता है। वे आपको एक अलग इंसान जैसा महसूस करा सकते हैं या आपके आउटफिट में निखार ला सकते हैं। चाहे आप पायरेट बनने का नाटक कर रहे हो, मैजिशियन बनने का, या बस मजे कर रहे हो, एक हैट किसी भी एक्टिविटी को और एक्साइटिंग बना सकती है। यह आश्चर्यजनक है कि हैट जैसी साधारण सी चीज हमारे जीवन में इतनी खुशी और क्रिएटिविटी कैसे ला सकती है। ये बड़ी या छोटी, रंगीन या सादी हो सकती हैं। हर हैट का अपना अलग चार्म होता है और यह उस व्यक्ति के बारे में एक कहानी बता सकती है जो इसे पहनता है। कुछ हैट्स बोल्ड और ब्राइट होती हैं, जहां भी जाती हैं अपनी छाप छोड़ती हैं, जबकि दूसरी साधारण और सादी होती हैं जो एलिगेंस का स्पर्श जोड़ती हैं। चाहे आप किसी भी तरह की हैट चुनें, यह खुद को एक्सप्रेस करने और अपनी पर्सनैलिटी को दिखाने का एक तरीका है। क्या आप कोई और मजेदार एक्सेसरी सोच सकते हैं जो लेटर H से शुरू होते हैं? कैसे हेडबैंड्स, हेलमेट्स या यहां तक कि हेयर क्लिप्स के बारे में? इनमें से प्रत्येक एक्सेसरी आपके लुक में एक खास स्पर्श जोड़ सकता है और आपको यूनिक महसूस करा सकता है। बिल्कुल हैरी की हैट की तरह ये एक्सेसरीज आपके चेहरे पर मुस्कान ला सकते हैं और हर दिन को थोड़ा और मजेदार बना सकते हैं। तो अगली बार जब आप किसी एडवेंचर के लिए तैयार हों तो H से शुरू होने वाला एक मजेदार एक्सेसरी लगाना न भूलें।
ब्रर, ठंड बहुत है। यह रही इजी इग्वाना, अपने बर्फीले इग्लू के अंदर धूप से ब्रेक ले रही है। इजी एक शांत और संकल्पित इग्वाना है जिसे छाया में आराम करना बहुत पसंद है।
नमस्ते सबको, मैं इजी इग्वाना हूं और यह मेरा इग्लू है। यह लेटर आई से शुरू होता है, बिल्कुल मेरे नाम की तरह।
इजी अपने इग्लू के अंदर से बाहर झांकती है। उसका नुकीला क्रेस्ट बर्फीले प्रवेश द्वार के ऊपर से दिखाई देता है।
गर्मी के दिनों में ईग्लूज बहुत कूल और रिफ्रेशिंग होते हैं। क्या आप ऐसी ही दूसरी कूल और रिफ्रेशिंग चीजें सोच सकते हैं जो लेटर आई से शुरू होती हैं?
वाह, हम बहुत से अमेजिंग दोस्तों से मिले हैं और बहुत सी वंडरफुल चीज़ों के बारे में सीखा है जो अल्फ़ाबेट के सभी अलग अलग लेटर्स से शुरू होती हैं। अब समय आ गया है कि साथ मिलकर ABC song गाएं एंडी एंट और उसके सभी दोस्तों के साथ। सब लोग साथ मिलकर alphabet song गाते हैं। यह बहुत बढ़िया था। आप सभी ने एंडी एंट और उसके दोस्तों के साथ alphabet song गाने का शानदार काम किया। याद रखें, सीखना बहुत मज़ेदार हो सकता है, खासकर तब जब आप दोस्तों के साथ हों और अपनी इमेजिनेशन का इस्तेमाल करें। एक्सप्लोर करते रहें, सीखते रहें और अल्फ़ाबेट के साथ मज़े करते रहें। समाप्त।